Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम डिस्कस करने वाले हैं सुपर Important question जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके नेट के एग्जाम्स के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो। ठीक है, NTA NET PAPER 1 के नाम से हमारी एक प्लेलिस्ट भी है जिस जहां पर आपको पेपर 1 से रिलेटेड सभी वीडियोस जो हैं मिल जाएंगी। अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है और ऊपर आई बटन पर क्लिक करके भी जो है आप हमारी पहले की सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आती हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो आज का सवाल है वो ये है कि स्वयं प्रभा, ठीक है, स्वयं प्रभा शिक्षण क्या है? ठीक है, स्वयं प्रभा शिक्षण क्या है? तो सही जो आंसर होगा इसका वो ये होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, 32 डीटीएच चैनल का ये जो है एक प्रकार का कार्यक्रम है जिसमें जो है शिक्षा प्रदान की जाती है छठी से लेकर के 12वीं तक के छात्रों को। ठीक है, तो एक प्रकार से कह सकते हैं हम लोग कि टीवी के थ्रू जो है एजुकेशन लाने का प्रयास है एक प्रकार का। और ये जो चैनल है ये चौबीसों घंटे और सातों दिन जो है प्रत्येक दिन चार-चार घंटे जो है यहाँ पर जो है एजुकेशन की वीडियोस मिलती हैं। ठीक है, और यहाँ पर जो एक्सपर्ट होते हैं, सब्जेक्ट के एक्सपर्ट्स होते हैं, वो पढ़ाते हैं। ठीक है, स्वयं प्रभा शिक्षण कार्यक्रम के तहत। ठीक है, और जो 11वीं 12वीं है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ, उनको जो है प्रतियोगी जो परीक्षाएं वगैरह होती हैं उनकी भी तैयारी इन चैनलों पर करवाई जाती है। ठीक है, तो स्वयं प्रभा शिक्षण कार्यक्रम के तहत कितने चैनल खोले गए हैं तो याद रखना है आपको 32 डीटीएच चैनल शुरू किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान क्षेत्र है, ठीक है, ज्ञान क्षेत्र शारीरिक कौशल के साथ संबंधित है, शारीरिक कौशल के साथ संबंधित है। ठीक है, तो सही जो आंसर इसका वो है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र। ठीक है, मनोसंचालित ज्ञान क्षेत्र जो है ये ज्ञान क्षेत्र शारीरिक कौशल के साथ जो है जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सत्तावादी, ठीक है, कौन सा विकल्प सत्तावादी स्तर का शिक्षण को दर्शाता है, शिक्षण को दर्शाता है? तो सही जो आंसर है इसका वो है option number A, option number A शिक्षक केंद्रित। ठीक है, शिक्षक केंद्रित जो शिक्षण है ये सत्तावादी स्तर को दर्शाता है। इसमें, इसमें जो है सत्ता किसके हाथ में होती है? तो शिक्षक के हाथ में होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रौद्योगिकी की विकास को ध्यान में रखते हुए भविष्य में एक शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए? ठीक है, प्रौद्योगिकी के विकास को ध्यान में रखते हुए भविष्य में एक शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए? ठीक है, चार ऑप्शन यहाँ पे हमें दिए गए हैं। जानकारी प्रदान करना, नई पाठ्यपुस्तकों को विकसित करना, छात्रों का मार्गदर्शन करना या शिक्षण में इंटरनेट का उपयोग करना। तो सही जो आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर सी, छात्रों का मार्गदर्शन करना। ठीक है, छात्रों का मार्गदर्शन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है? ठीक है, शिक्षण अधिगम का स्तर नहीं है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, विभेदन स्तर। ठीक है, ये बोध स्तर है, ठीक है ना, ये बोध स्तर है, याद रखें। ठीक है, विभेदन स्तर जो है इसका सही आंसर है, जबकि स्मृति स्तर, चिंतन स्तर और बोध स्तर जो है वो शिक्षण अधिगम अधिगम का स्तर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसंधान की परिकल्पना का तात्पर्य है। ठीक है, अनुसंधान की परिकल्पना का तात्पर्य है। तो इसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, बी और सी, यानी कि चरों के बीच में संभावित संबंधों का विवरण देना, और जब यह कहा जाए कि उनको पुष्ट होगा, यहां पर पुष्ट, पुष्ट करना या ना करना। ठीक है, तो सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी और सी। देखिए, वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें, ताकि ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है आपको मिलते रहे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो ये है कि अनुसंधान के क्षेत्र में निष्पक्षता का क्या अर्थ है? निष्पक्षता का क्या अर्थ है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सुसंगत निष्कर्ष। ठीक है, सुसंगत निष्कर्ष इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस प्रकार के शब्दों में उपकल्पनाओं का वर्णन नहीं किया जा सकता है? क्वेश्चन मैं एक बार फिर से पढ़ देता हूं कि निम्नलिखित में से किस प्रकार के शब्दों में उपकल्पनाओं का वर्णन नहीं किया जा सकता है। ठीक है, तो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, सामान्य। ठीक है, सामान्य जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिए ये मैथ का क्वेश्चन आ गया कि यदि ए बी से 50% अधिक है और बी जो है वो सी से 20% अधिक है, तो बताओ ए बी का कितना प्रतिशत है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, 100%, 125%, 130% और 75%। तो देखिए ए बी और सी की बात की गई है। ए जो है सी से 50% अधिक है, ए जो है वो सी से 50% अधिक है, यानी अगर सी 100 है तो ए 125 है। ठीक है, और बोल ये रहा है और बी जो है वो सी से 20 प्रतिशत अधिक है। ठीक है, बी जो है वो सी से 20 प्रतिशत अधिक है, तो सी अगर 100 है तो बी कितना होगा, 120 हो जाएगा। तो सवाल में हमसे पूछ रहा है ए जो है बी का कितना प्रतिशत है, तो बी कितना है 120, ठीक है, और ए कितना 125, और मल्टीप्लाई में यहां पर लिख देना है 100, ठीक है, यहां पे लिख देना है। अच्छा ए यहाँ 125 में लिखा हुआ है, यहाँ 50 परसेंट है ना, यहाँ 150 आएगा, सॉरी। अच्छा एक बार दोबारा से मैं लिख देता हूँ। ओके, ए जो है सी से 50 प्रतिशत अधिक है, सॉरी मैं 25 25 बोल रहा था। ए बी और सी मुझे यहाँ पे लिख लेना है। ए जो है 50 प्रतिशत अधिक है किससे, सी से, तो अगर सी 100 है तो ए कितना हो जाएगा 150, यानी 50 प्रतिशत अधिक है तो 150 हो जाएगा। और फिर आगे बोल रहा है बी जो है वो सी से 20 प्रतिशत अधिक है, तो सी अगर 100 है तो बी कितना होगा 120 है। तो बताइए ए जो है वो बी का कितना प्रतिशत है, बी कितना है 120 और ए कितना है 150, कितना प्रतिशत है, ऑप्शन गुणे में 100, क्योंकि हमें प्रतिशत में आंसर चाहिए। ये जीरो से ये जीरो कट गए, तीन से ही कट रहा है, तीन चौके बारह और तीन पचे पंद्रह, और यहाँ पे गुणे में सौ है। चार से ये सौ कट जाएगा पच्चीस नंबर पर, और पच्चीस को जब मैं पाँच से मल्टीप्लाई करूंगा तो एक सौ पच्चीस परसेंट हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है एक सौ पच्चीस परसेंट। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अच्छा, इसमें पूछ रहा था कि ए बी का कितना प्रतिशत है। अगर यहां पे ये पूछ लेता ए बी से कितना प्रतिशत अधिक है, तो इसका आंसर क्या होता आप मुझे कमेंट में बताएंगे। ठीक है, कमेंट में जरूर बताएं ए जो है वो बी से कितना प्रतिशत अधिक है, ये आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री ए फोर बी और टू सी सब इक्वल हैं, तो ए बी सी का मान क्या होगा। तो देखिए जब भी इस तरीके से तो आपको करना क्या है, एक बटा तीन, ठीक है, अनुपात एक बटा चार अनुपात एक बटा दो लिख लेना है। ठीक है, सबको अपॉन में कर लेना है। नीचे वाले का एलसीएम ले लेना है, यानी कि आ, मुझे पता है इसका एलसीएम बारह आएगा, लेकिन मैं फिर भी करके दिखा देता हूँ। ठीक है, तो थ्री तीन दूनी छः दूनी बारह, ठीक है, बारह आएगा। अब सबको बारह से मल्टीप्लाई कर देना है, और बारह से जब मल्टीप्लाई हो तीन से कट जाएगा चार नंबर पर, और चार से कट जाएगा कितने नंबर, तीन नंबर पर, और दो से कट जाएगा छः नंबर पर, यानी कि चार अनुपात तीन अनुपात छः जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, option number B. Option number B जो है इसका करेक्ट आंसर है। इस तरीके से आप इस सवालों को करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता को किस यंत्र में देखा जाता है, पूछ रहा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है सिस्मोग्राफ। भूकंप की तीव्रता को जो है सिस्मोग्राफ में देखा जाता है। अगर क्वेश्चन होता कि किसमें मापा जाता है तो आपका आंसर होता रिक्टर स्केल, ठीक है, रिक्टर स्केल। तो सही आंसर इसका जो है वो है सिस्मोग्राफ। तो भूकंप जो होता है इससे जो तरंगे निकलती हैं वो होती है पी और एस तरंगे। पी मतलब प्राइमरी और एस मतलब सेकेंडरी तरंगे, ठीक है। दोनों ही जो है काफ़ी खतरनाक होती हैं। और इसको जो है भूकंप अगर आपसे डेफिनेशन पूछे तो पृथ्वी का कंपन, ठीक है। भूकंप का मतलब क्या होता है? पृथ्वी का कंपन होता है। सो ठीक है, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। So thanks for watching this video.